मेरे पैरे दोस्तों, अगर साइबरिये टैगर और ग्रिजली बेर के बीज लड़ाई हो जाए, तो इस लड़ाई में विजेता कोन बनेगा? एक दोनों ही जानवर शानदार और काफी टाकदवर हैं, इन दोनों ही जानवरों में कई ऐसी अनोकी आदते मुझूद हैं, जो इन्हें दुनिया के सबसे खतरनाग शिकारियों में शामिल करती हैं, एक दोनों जानवर आपनी शानदार लूप और शिकार करने के तरीकों से लोगों का ध्यान आपनी और अकरशीत करते हैं लेकिन तब क्या होगा जब एक दोनों जानवर आपस में लड़ेंगे एक तरफ है साइबेरियन टाइगर जो दुनिया का सबसे बड़ा टाइगर है और दुसरी तरफ है ग्रिजली बेयर जो दुनिया के सबसे खतरनाक जानू में से एक है या साइबेरियन टाइगर इस लड़ाई को जीत पाएगा या फिर ग्रिजली पेयर उसे हरा देगा इसी बात का पता आज हम इसी वीडियो में लगाने वाले हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें मेरे प्यारे दोस्तों और अगर आप इस चैनल पर न से पता चल गया होगा कि एस साइब और ताइगर के नाम से बीसे माबले में सभी बड़ी विल्यों में सबСे बड़े होते हैं एक साइबेरियन टाइगर आम तोर पर 3.3 मिटर तक लंबे हो सकते हैं जिसमें इनकी एक मिटर लंबी पूच भी शामिल हैं और इनका एवरेज वजन 220 किलो होता है लेकिन एक मेल साइबेरियन टाइगर का वजन 320 किलो तक हो सकता है एक फीमेल साइबेरियन टाइगर का वजन कम होता है जो कि 200 किलो तक हो सकता है अलाकि साइबेरियन टाइगर बेंगॉल टाइगर से भी बड़े होता है लेकिन इनका वजन लगबग सेम होता है क्योंकि बेंगॉल टाइगर का एवरेज वजन 210 किलो होता है दूसरी तरप ग्रिजली बेर एशिया यूरोप और नौर्थ अमेरिका में पाये जाते हैं इन्हे नौर्थ अमेरिकन ब्राउन बेर के नाम से भी जाना जाता है दुनिया में सबसे ज़्यादा ग्रिजली बेर अलास्का में पाये जाते है अलास्का में इनकी पॉप्यूलेशन दी सज्जार है एक एडल्ट मेल ग्रिजली बेर दो मीटर तक लंबे हो सकते है और इनकी शोल्डर राइट वन मीटर तक हो सकती है एक male bear का average वज़न 270 kg होता है और female bear का average वज़न 200 kg होता है लेकिन अब तब का सबसे बड़ा grizzly bear 12 feet याने की 3.6 मिटर लंबा था और उसका वज़न करीब 1 टन था इतने बड़े और भारी शेरिर के कारण वो खड़ा होकर पानी भी नहीं पी सकता था ए बेयर अलास्का के एक फार्मा में साल 1967 से 1991 तक रहा करता था लोग इस grizzly bear को गोलियत के नाम से बुलाते थे जब साल 1991 में इसकी मौथ हुई थी तब से इसकी बोड़ी को न्यूजर्सी में मौजूद स्पे फार्म जू एंड मूजियम में स्टोर करके रखा गया है मेरे पैरे दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं कि साइबेरियन टाइगर सभी टाइगर में सबसे बड़े होते हैं इसलिए भागते समय इनकी कापी एनरजी यूज होती हैं और ये अपनी तेज रप्तार में ज्य बागते हैं लेकिन एक साइबेरियन टाइगर करीब 96 किलोमीटर पर घंटे की रप्तार से भाग सकता है और रात में आसानी से शिकार कर सकता है इसलिए इने शिकार के लिए पूरी तरह से अपनी रप्तार पाथ डिपेंट नहीं करना पड़ता दूसरी तरफ ग्रिजली प होंगे क्योंकि यह दिखने में कापी सुस्त लगता है लेकिन आपको बता दे कि एक ग्रिजली पेर दुनिया के सबसे तेज इनसान से भी जादा रप्तार से भाग सकता है क्योंकि अब तक का रेकॉर्ड किया गया इंसानों की टॉप रप्तार करीब 44.7 किलोमीटर पर पर आपको बाड़ी के हिसाब से काफी तेज है सिर्फ इतना ही नहीं यह इसी रप्तार के साथ कहीं किलोमीटर दग बिना थके भाग सकते हैं लेकिन इनके चलने की रप्तार किसी इंसान के जितनी ही होती है एक पेरे दोस्तों साइबेरें टैगर बहुत ही गतरनाक शिकार होते है और और अपने माहोल में असान से छिप जाते हैं अलांकि ये दिन के समय में भी खाने की तलश में रहते हैं लेकिन यह रात में इस आपकर को छोटे जनृरों कि तलश में रहते हैं ऐसे एल्क और जंगली सुवर ये शिकार के जितना हो सके पहले उसके नजदिक जाते हैं और फिर उनके उपर हमला करते हैं ये आपने लंबे केनाइन दातों की मदद से शिकार को बड़ी आसानी से मार डलते हैं इनके के नाइन दात करीब 7.6 सेंटीमेटर तक लंबे हो सकते हैं साइबेरियन टाइगर करीब 950 प्यासाई के दबाव से काड़ सकते हैं और आपने से कई गुना बड़ी जानौरों का भी शिकार कर सकते हैं मेरे पैरे दोस्तों दुसरी तरफ ग्रिजली ब्यार ओमनी फोर्स होते हैं याने कि एमांस के साथ साथ पेड़ पोधे और फल भी खाते हैं गर्मी के मौसम में यह ज़्यादातर घास हर्ब्स प्रूट्स बेरीज और नट्स खाते हैं लेकिन जब यह शिकार पर निकलते हैं तब अकसर मचली, गिलहरी, हिरन और एल्क जैसे जानौरों का शिकार करते हैं जब यह हिरन जैसे जानौरों का शिकार करते हैं तब यह अकसर इनके बच्चों को अपना निशाना बनाते हैं इसके अलावा ये लोगों के पालतु जानवर जैसे भेड और बक्री का भी शिकार करते हैं। फालू अपने शिकार को मारने के लिए उसे उसकी गर्दन या पीट पर काटता है। एक ग्रिजली बेर करीब 1200 PSI के दबाव से काट सकता है। इसके अलावा इनके पंचे इतने ताकदवर होते हैं कि इसके एक फटकार से उसके शिकार की रीड की हट्टी तूट जाती है। इसके साथ ही शिकार करने में इनकी तेज रपदार भी काफी काम आती है। मेरे पैर दोस तो एक बेंगोल टाइगर हो या फिर कोई साइबरियन टाइगर इन्हें जादा तर अकेले में रणा पसंद है। इसके अलावा टाइगर काफी टेरिटोरियल होते हैं याने कि आपने इलागे को लेकर काफी सचित रहते हैं। टाइगर अक्सार पत्तल और पेडों पर आपने नाकुनों से निशान बनाते हैं। जिससे एपने इलागे की सिमा तई करते हैं। इसलिए टाइगर के पास शिकार करने के लिए काफी बड़ा इलागा होता है। बहर एक सर राद को शिकार करते हैं। दुसरी तरफ ग्रिजली पेर आपने साथियों के साथ वर्ता लाप करने के लिए साउंड मुवमेंट और स्मेल का इस्तेमाल करते हैं आपने कही वीडियो में जरूर ऐसा देखा होगा जिसमें भालू आपने बोडी को पेड़ों के साथ रगडते हैं वह ऐसा करके दुसरे भालू को ये बताता है कि वह उस जगह पर आया था हाला कि भालू को अकेले में ही राना पसंद है लेकिन मेटिंग सिजन के दोरान नर और मादा एक साथ रता है जब मादा भालू बच्चों को जन्म देती है तब वह अपने बच्चों को नर से दूर ही रखती है क्योंकि खाने की कमी होने पर नर भालू अपने बच्चों को खा जाता है मेरे पैरे दोस्त तो एक दोनों ही जानवर कापी खतरनाक शिकारी होते है लेकिन एक साइबिरियन टाइगर ग्रिजली बेर से कई गुना बेतर शिकारी है साइबिरियन टाइगर के केनाइन दाथ एक ग्रिजली बेर के दादों से ज़्यादा लंबे और मोटे होते हैं आलाकि इन दोनों के पंजे लगबग सेम ही स्ट्रांग होते हैं लेकिन टाइगर के पंजों में मौझूद ना कुन, किसी भालू के पंजों में मौझूद ना कुन से ज़्यादा शार्प होते है। इसके अलावा टाइगर किसी बेर से ज़्यादा इंटेलिजन्ट होते है। अब तक मैंने आपको जितनी भी बाते बताई, उन सबी से तो ऐसा ही लगता है कि एक टाइगर बड़े ही आसानी से एक रिजली बेर को हरा सकता है। और रश्या में ऐसा देखा भी गया है कि खाने की कमी की कारण साइबिरेन टाइगर ने एक ब्राउन बेर को मार डाला है। और टाइगर अक्सर भालू के बच्चों का शिकार करते रहते है। लेकिन एक भालू की सबसे बड़ी एड़ांटेच है उसकी बोडी क्योंकि बालू की बोडी पूरी तरह से मसल और फैट से धकी होती है। इनकी बोडी में मुझूद फैट किसी आर्मर की तरह काम करता है। इससे इनके इंटर्नल और्गंस, स्कीन के काप्यंदर पूरी तरह से प्रोटेक्टेड रहते है। यहां तक की कई ऐसे केसेज भी हुए है। जब शिकारियों ने भालू को गोली मार दी थी। लेकिन वो फिर भी वापस उटकर शिकारियों के उपर हमला कर दिया था। इसलिए एक भालू टैगर को कटी टक कर दे सकता है। टैगर की नजर हमेशा उसके शिकार के गरदन पर होती है। क्योंकि यही वह पार्ट है। जहां पर काटकर वह अपने शिकार को बढ़ी आसानी से और बहुत चल्दी मार सकता है। लेकिन एक भालू के मामले में यह इतना असान नहीं होगा। क्योंकि भालू की गरदन बाकी जानूरून से मोटी होती है। और इसमें कापी मातरा में फैट होता है। इसलिए एक टाइगर को इस पर अपनी पकट जमान में कापी मेनाथ करनी पड़ेगी। लेकिन जैसा कि हम जाधे हैं कि टाइगर एक महीर शिकारी होने के साथ साथ कापी स्ट्रॉंग, फास्ट और जिद्धी होता है। इसलिए वह इतनी आसानी से हार नहीं मानेगा, हाला कि यह लड़ाई थोड़ी लंबी होगी। लेकिन आखिरकार इस लड़ाई में टाइगरी विनर बनेगा। यह लड़ाई बहुत खतरनाक होगी। और इस लड़ाई में टाइगर को भी कापी चोटे लग जाएगी। मेरे पहरे दोस्त, आपको इस बारे में क्या लगता है। आपके सबसे इस लड़ाई में कौन जितेगा। मैं कमेंट करके जरूर बताईएगा।